मुझे बुलाया था सुबह ग्यारा बजे और ग्यारा बजे से साड़े आठ बजे तक लगबग उन्होंने पूछता चाहिए साड़े नौ घंटे सबसे पहले मैं CBI के सबी ऑफिसर्ज का शुक्रियादा करना चाहता हूं उन्होंने बहुत अच्छे माहौल में सुहार्दबून माहौल में पूरी इज्जत के साथ उन्होंने अपने प्रश्ण पूछे तो उनकी जो भी कर्ट्सीज हैं होस्पिटालिटी है उसके लिए मैं उनका शुक्रियादा करना चाहता हूं जितने प्रश्ण उन्होंने पूछे उन सब के मैंने जवाब दिये जैस जूट है फरजी है और गंदी राजनीती से प्रेरत है आम आदमी पार्टी एक कट्टर इमांदार पार्टी है इमांदारी कट्टर इमांदारी हमारी बेसिक आइडियोजी है और किसी भी हालत में हम मर जाएंगे मिट जाएंगे लेकिन अपनी इमांदारी के साथ कभी कॉ दिल्ली के अंदर जो अच्छे काम हो रहे हैं और पंजाब के अंदर अच्छे काम होने चालू है यह वो काम नहीं करते हैं यह अच्छे स्कूल नहीं बना सकते हैं 30 साल में इन से गुजरात में एक स्कूल नहीं बना मध्यपरदेश में एक स्कूल नहीं बना तो यह जो अच कुछ थे अभी जब आमादमी पार्टी ने किया अजो तुम ने क्यों नहीं किया लेकिन अब लोगों ने देख लिया कि 75 साल में जो काम नहीं हुए दिली में वो काम होने शुरू हो गया और अब इसी बात की चर्चा पूरे देश के अंदर हो रही है आमादमी पार्टी बह अगर आपके कोई प्रशन है तो आप सब कुछ पूछा उन लोगों ने यह नीती शुरू कैसे हुई आपने कहां से शुरू किया क्यों शुरू किया वहां से लेके अंत तक सारा आप यह मान के चलो कि 2020 से लेके और अभी तक कि जितनी डवलप्मेंट्स हैं सब के ऊपर ऐसा मुझे कोई इंडिकेट नहीं किया कि वो आगे बुलाएंगे और मेरा अपना मानना है कि पूरा का पूरा केस जो है वो सब कुछ फरजी है सब कुछ फरजी है इतना साभी सबूत या इतना सा भी एविडेंस उनके पास नहीं है यह कहने के लिए कि हाम आदमी पार्ट थे यहां हमारी सरकार ने कुछ गलत किया आमी पार्टी के लोग आवाज उठा रहे थे अंको गिरफतार किया गया ये गलत है शान्ती-पूर्वग प्रदर्शन करना हम लोगों का अधिकार है हम किसी को कोई गलत नहीं कर रहे मुझे खुशी है कि आप दीरे दीरे छोड़ रहे हैं क्यों नहीं बुला सकते हैं क्यों नहीं बुला सकते हैं कैसे कौन से नहीं हम के खिलाफ है कल सदन होगा बिलकुल होगा कौन से नहीं हम के खिलाफ है कैबिने ने प्रस्ताव पारित किया सबीकर सब्सक्राइब और कि शुक्राइब उसको थोड़य कानून काइदे की जानकारी यहुद रहेगा बहुत-बहुत शुक्रिया थैंक्यू आखक्तुमार लिजने बाखक्तुमारे